हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आज की वीडियो में हम वीडियो बनाएंगे। एक कमेंट आया है जिसमें लिखा है सर आउटपुट को एक्सेल सीट पर कैसे लगाएंगे, यानी कि staad pro का जो आउटपुट है, रिज़ल्ट हैं हमारे स्ट्रक्चर के, उनको एक्सेल सीट पे कैसे ले जाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मैं एक स्ट्रक्चर बना देता हूँ, एक बहुत सिंपल सा स्ट्रक्चर। एक बीम बनाया, उसे ट्रांसलेट कर दिया Z में, उसके बाद उसको ट्रांसलेट कर दिया अपने Y में। 3 मीटर स्टेप 5 लिंक, ओके। और इसमें हम नीचे लगा देते हैं सपोर्ट। सपोर्ट लगाने के बाद प्रॉपर्टीज़, सेम प्रॉपर्टी दे देते हैं बीम और कॉलम को, क्योंकि वीडियो हम बना रहे हैं एक्सेल सीट के ऊपर। असाइन टू व्यू, एक लोड लगा देते हैं जिससे हमारे रिजल्ट आ सकें। डेड लोड में सेल्फ वेट लगा देते हैं, काफ़ी है। Self weight close assign to view. बस इसको एनालाइज कर देते हैं, फिर इसके आउटपुट के बारे में डिस्कस करते हैं। एनालाइज डन, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं हम रिएक्शन की। और रिएक्शन हमें किस लिए चाहिए, क्योंकि हमारे पास कुछ एक्सेल सीट होती हैं जो अभी मेरे पास नहीं है, मैं फिर उसके बारे में किसी और, और दिन वीडियो बनाऊंगा। एक्सेल सीट जिसमें फॉर्मूले लगे होते हैं, उसमें आउटपुट की कुछ सेल्स होती हैं, कुछ इनपुट की सेल्स होती हैं। इनपुट की सेल्स में जैसे कि अगर हम ये सपोर्ट्स की रिएक्शंस, बेंडिंग मोमेंट और रिएक्शन, ये सब अगर उसमें हम इनपुट कर दें तो हमें फुटिंग डिज़ाइन करके आउटपुट में मिल जाएगा, फॉर्मूला उसमें लगा होता है। तो हम कैसे एक से ज़्यादा, एक कॉलम है तो हम मैनुअली कर सकते हैं, लेकिन एक से ज़्यादा कॉलम है तो हम कैसे करेंगे। तो देखिए पोस्ट प्रोसेसिंग में जाइए, पहले यहाँ डिफ्लेक्शन का हटा देते हैं, नोट कर्सर से चारों नोट सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ जाते हैं रिपोर्ट। ठीक है, हमें क्या चाहिए, सपोर्ट रिएक्शन पे क्लिक किया। ठीक है, लोडिंग किसके लिए, डेड लोड के लिए। और हमें क्या चाहिए, सारी चीज़ें चाहिए, बस ओके कर दो, क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। देखो यहाँ पे सब मिल जाएगा। चार सपोर्ट हैं, 1 2 3 4, सब पे force F X F Y F Z moment. इसको यहाँ पे नोड पे क्लिक करेंगे, कॉपी, और जो एक्सेल सीट अभी मैं इंसर्ट कर लेता हूँ, सॉरी मैंने एक्सेल सीट नहीं ली, एक्सेल सीट। अब यहाँ पे हम पेस्ट कर सकते हैं, ये आ गई।
ठीक है, इसी तरह अब हम कोई और डाटा लेते हैं। बीम्स सेलेक्ट करो, beam parallel to X, select beam parallel to Z, और रिपोर्ट में जाओ और हमें क्या चाहिए, बीम एंड फोर्सेस चाहिए, सेक्शन डिस्प्लेसमेंट या बीम स्ट्रेसेस चाहिए। ओके किया, ओके कर दिया, देखिए ये आ गई। Axial, bending, bending Z, combine, shear Y, shear X. Beam पे क्लिक करेंगे, कॉपी, और एक्सेल सीट पे हम पेस्ट कर सकते हैं, ये आ गया। इसी तरह कुछ और देखते हैं, जैसे कि जितनी भी रिपोर्ट है, डिस्प्लेसमेंट है, जॉइंट डिस्प्लेसमेंट, नोट कर्सर से मैंने सारे जॉइंट सेलेक्ट किए, रिपोर्ट जॉइंट डिस्प्लेसमेंट, ओके, सारे जॉइंट्स हैं हमारे पास, चौबीस जॉइंट है, सभी की रिएक्शंस आ गई हैं और डिस्प्लेसमेंट आ गया है, ये आ गया। यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जीरो है क्योंकि ये सपोर्ट है हमारी फर्स्ट फ्लोर है ना, उसके बाद जो है हमारे हर जॉइंट पर कुछ ना कुछ डिफ्लेक्शन है। इस तरह से हम लेते हैं। यहाँ से भी डाटा कॉपी कर सकते हैं आप, यहाँ से सॉरी नहीं हो रहा है, यहाँ से रिपोर्ट में जाके हम कर सकते हैं। तो कुछ भी हम यहाँ पे रिपोर्ट में जाके डाटा ले सकते हैं, प्लेट हो, कॉलम हो, सेक्शन हो, बीम स्ट्रेस, जॉइंट डिस्प्लेसमेंट, बीम प्रॉपर्टी, ये सारे बीम सेलेक्ट करें, रिपोर्ट बीम प्रॉपर्टी ओके कर दी। बीम की प्रॉपर्टी कौन कौन से नोड से कनेक्ट है, उनकी साइज क्या है, उनकी लेंथ क्या है, उनका एरिया क्या है, उनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है। इस तरह से आप सब बीमों का ले सकते हो डाटा, कॉपी और यहाँ पे आपने पेस्ट कर दिया। ठीक है, तो पोस्ट प्रोसेसिंग में जाना है और पोस्ट रिपोर्ट रिजल्ट में आप रिजल्ट यहाँ पर देखेंगे और पोस्ट प्रोसेस रिपोर्ट में आप रिपोर्ट में डाउनलोड करेंगे रिजल्ट को। तो इस तरह से हम किसी भी रिज़ल्ट को एक्सेल में ले सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों मेरे व्यू भी कम होते जा रहे हैं और सब्सक्राइब भी कम होते जा रहे हैं, तो प्लीज़ शेयर करें। बस एक क्लिक करना है आपको शेयर पे, अपने फेसबुक पे, व्हाट्सएप ग्रुप पे, आप लिंक्डइन पे और आप अपने इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हैं प्लीज़, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले और मैं और वीडियो बना सकूं। Thank you.